हेलो my YouTube family तो ये देखिए, ये है मेरे गार्डन का पूरा लुक जो मैंने दिवाली पर क्रिएट किया था। तो इससे पहले मैंने आपके साथ वीडियो शेयर नहीं करी थी कि मैंने इस गार्डन में क्या क्या काम करे थे और कैसे क्लीनिंग करी थी। अकेले सब कुछ संभालना बहुत मुश्किल होता है, घर भी और गार्डन भी। ये मैंने अकेले ही किया है। तो चलिए आज आपको दिखाते हैं। ये देखिए, नर्सरी से कुछ दिन पहले मैं अपने plants लेकर आई थी। ये विंटर प्लांट है। विंटर में आपको बहुत अच्छे अच्छे plants मिलते हैं, जैसे कि कोलियस हो गया, पिटोनिया हो गया, डेंथस हो गया, गजानिया हो गया। तो चलिए आज इन सबको लगा लेते हैं। मैं ये अगले दिन गमले लेकर आई थी। मैं नर्सरी पॉट ही लेकर आती हूँ ज़्यादातर, क्योंकि उनमें ना हमारे गमले बहुत अच्छे से लग जाते हैं। और ये मेरी पुरानी मिट्टी है जिसमें देखिए थर्माकोल के कुछ पीस मिलेंगे। मैंने इस प्लांट की मिट्टी कुछ कुछ इनमें मिक्स कर दी थी, क्योंकि ये पुरानी मिट्टी थी तो और थोड़ी नई मिक्स कर दी थी। पिटूनिया तो है ही विंटर की शान। जहाँ भी पिटूनिया के plants देखेंगे ना, वहाँ बहुत ही अच्छी वाइब्स आती हैं कि पिटूनिया के प्लांट बहुत ही कलरफुल होते हैं और बहुत सारे रंग में आते हैं। मैंने अपने कुछ plants लगा लिए हैं। शाम का समय है, जल्दी रात हो जाएगी, अंधेरा होने लग जाता है तो मैं अपने ज़्यादा काम नहीं करती हूँ, जैसे समय मिलता है वैसे ही करती हूँ। तो मैंने कुछ plants अपने शाम में लगाए थे और कुछ plants अपने सुबह के समय लगाए थे। जितना हुआ मैंने उतना काम किया है, थोड़ा थोड़ा करके ही हम अपने काम को कर सकते हैं। अगर आप सोचें कि एक ही दिन में अपना काम कर लें तो वो पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये मैंने अपने पिटूनिया के plants लगा लिए हैं। मतलब मैंने आठ दस plants ही अपने लगाए थे और मैंने इस काम को रोक दिया था और इस काम को मैंने अगले दिन ही पूरा किया था। ये देखिए, मैं अपने सदाबहार के भी कुछ plants लेकर आई थी जो कि नए कलर में थे, क्योंकि कुछ plants हमारे पुराने हो जाते हैं तो हमें नए भी लाने पड़ते हैं। ये देखिए, इतना काम करके ये नेक्स्ट डे की वीडियो है जिसमें मैंने कुछ plants अपने और लगा लिए थे। ये देखिए कितना मैंने काम को बढ़ा रखा है। तो गंदगी तो होती ही है जब जब हम किसी काम को करने के लिए बैठते हैं। और मैं चालीस पौधे लेकर आई थी जो कि मेरे लिए लगाने मुश्किल हो रहे थे। ये सोचिए कि अगर मैं ज़्यादा लाती तो मेरा क्या हाल होता। और अभी मुझे इन plants को खिसका के थोड़ा साइड पे करना है क्योंकि लड़ियाँ लगानी है। कुछ कुछ करके मैंने कर दिए हैं क्योंकि ये इतने भारी होते हैं, एक साथ हिलाना बहुत मुश्किल होता है, इनके पौधों को हटाना ही पड़ता है। ज़्यादातर लोगों की देखिए लड़ियाँ लगनी शुरू हो गई हैं और मेरी तो बिल्कुल भी नहीं लगी हैं। ये देखिए बच्चे मेरी हेल्प कर रहे हैं और मैं रात में भी काम कर रही थी और बेटा बोला कि चलो मैं आपके plants रख के आता हूँ। जो उससे हुआ वो कर सकता है, तो अपने काम को बांटिए, थोड़ा अपने बच्चों से भी करवाया करिए ताकि उनको भी पता चले कि काम करना कैसा होता है। और ये देखिए बच्चे सफाई में लगे हुए हैं। और ये देखिए हमारे यहाँ पे सबकी लड़ियाँ लग गई हैं और हमारी ही नहीं लगी हैं, क्योंकि मैं तो लेट लतीफ़ हूँ ना, बहुत काम होते हैं मुझे।
तो चलिए लग ही जाएँगी। से भी plants का काम तो ऐसा होता है कि उसे तसल्ली से किया जाए तो ही सही रहता है। अगर हम जल्दबाजी करेंगे तो हमें नुकसान ही देखने को मिलेगा। मैंने बहुत हद तक काम कर लिया है और काम हम अपना कल करेंगे या देखते हैं जैसे सही होगा वैसे करेंगे। ये देखिए, बहुत सारे plants मेरे बहुत अच्छे लग रहे हैं और साथ के साथ इनको हमें पानी भी देना पड़ता है तो काम बढ़ ही जाता है। और लाइट्स कितनी अच्छी लग रही हैं। ये देखिए मैंने कैसे फैला रखा है तो इनके साथ ना काम करना बहुत ही मुश्किल होता है। एक एक प्लांट के बारे में सोचना है कि इनको धूप कितनी चाहिए, पानी कितना चाहिए, सर्दी में इन्हें कहाँ रखना है, गर्मी में इन्हें कहाँ रखना है।
किस प्लांट को हमें कितना पानी देना है, सब चीज़ का हमें ध्यान रखना पड़ता है।
और विंटर में हम अपने बहुत सारे काम करेंगे तो मैं आपको समय समय पर दिखाती रहूँगी कि हमने क्या काम करे हैं। और ये देखिए नेक्स्ट डे की हमारी ये वीडियो है जिसमें मैंने अपने plants को बहुत अच्छे से अरेंज करके रखा है। अगर आपको अच्छा लगे तो बताना कि मैंने कैसे रखे हैं। और मैंने क्लीनिंग भी कर दी थी थोड़ी बहुत ताकि मैं अपने plants को अरेंज कर सकूँ। जैसा मुझे लगता है मैं वैसे सेट कर देती हूँ। अगर आपके पास कोई आइडियाज़ हो मेरे को ज़रूर बताया करिए। और मेरे गार्डन में सुबह सुबह जब सूर्य देवता उदय होते हैं ना तो बहुत ही अच्छा नज़ारा होता है। जेट प्लांट तो इतने हो गए ना कि अब मैं इनकी कटिंग बिल्कुल भी नहीं लगाऊँगी। और पतिदेव लग गए हैं रात में लड़ियाँ लगाने में, क्योंकि उन्हें समय मिल ही गया। और इतनी मेहनत करने के बाद ना कई बार हमारा पोपट हो ही जाता है। ये देखिए, लड़ियाँ लगाने के बाद तो ये जीरा मच्छर ना है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो ये इतनी गंदगी मचाते हैं ना यार, देख के इतना बुरा सा लगता है कि इतने सुंदर गार्डन को देखो ये कैसे ख़राब कर रहे हैं और ये हमारे पौधों पर भी बैठते रहती हैं। तो ये है मेरे गार्डन का फाइनल लुक। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और लाइक और शेयर ज़रूर।